सबसे पहले अगर आपन बेसिकली देखें तो मार्केट में गाइड करने वाले तो लोग हैं बट कोई भी ऐसा नहीं है जो हाल फिलाल आपको आईटी में एम्टेक करता मिल जाएगा हमारे एक्सपर्टीज बेसिकली सारे अभी राइट नाव आईटीज में हैं वो रिसेंटली इस प्रोसेस से गो थ्रू हुआ है उनको इतना हुज नौलेज है ना और वह अंदर की नौलेज एक अंदर की इंफोर्मेशन जो आपको कोई नहीं बता सकता अब मैं मैं आपसे पूछता हूं कि यहां पर एक स्टुडेंट है मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है ठीक है और मेरे सीनियर भी है दो तो आपको क्या लगता है कि जैनरल कैटेगरी में ठीक अब टो पाइटी तो शायद शाय नए थाटीन है और पता ही नहीं और अब चलो मान लेता है कि थाटीन हैंडरेंड पर एमसर फोटोनिक्स या फिर आरेफ या फिर जो भी आएटी इसके बाद किया है उसके बाद कि अब देखे प्लेस्मेंट का सिनारिय तो वह अच्छा है पूछे कैसे अच्छा है तो कुछ भी नहीं करते हैं वह दो सब्सक्राइब यह बागी बचे चार आप उपन लेक्टिव चुनो डेपार्टमेंट के लेक्टिव उसमें वीले साही अब यह कोन बताएगा आपने क्या कि जब बच्चा हमारा कोई भी कोर्स पर्चेस कर रहा है तो उसको नकाली एंटेक तक ही लेकिन उसके बाद में भी उसको अगर अपन गाइड करेंगे तो अपना पूरा का पूरा सपोर्ट रहेगा जैसे बेसिकली बच्चा चाहता क्य चाहते हैं जनरली दो-तीन रिजन होते हैं इसी में तो इसी में तो कोई रिजन नहीं होगा कि बच्चा यहां अलग से आपके लाएंक प्लेसमेंट मील जाए लाइप मोजी बहुत अच्छी स्टार्ट मिल जाए है यही चाहएगा तो आटी मदरास हो गया बंबे हो गया ब वर्वन देख सकते तो के जीपी में गुहाटी में बहुत सारे जगे पर इसे अलग-अलग प्रोग्राम चला रखें इवन मदरास में आप देखोंगे तो प्रोग्राम चलता है इसमें आपको टैक्सेस इंस्ट्रूमेंट खुछ स्पॉंसर करेगी उसके लिए उसके लिए अपने हर एक इटी में फ्रेंड है नाइटी इसमें फ्रेंड नेटवर्क होता है और अपने गोतु हो है तो अपना को चीज़ें पता है बेसिकली यह मार्केट बिल्कुल डिफरेंट कर देती है और सेकंड बात देखें तो प्राइज इतनी रिजनेवल है कि कोई भी सको कर सकता है और तीसरी बात अगर देखें तो एक्सपर्टीज में एक हाई रैंक से लेकर एक्सपर्ट भी है जिसने तो बहुत जादा ही रिसेर्च करिए अपने पर्टिकलर फिल्ड में एंटेक में मोटा मोटी में आपको दो ती चीज़ आपको बिल्कुल मार्केट में और दिफ्रेंड बनाती है इस प्रेट्वम को तो और कुछ आप जो एड करना चाहते हैं मैं आपने जैसे तो मेजरली सब कुछ कवर किया लेकिन जैसर से मेरी बात हो रही थी तो उन्होंने बताया कि अपना जो यूएस्पी है ना वो यह है कि अपन एक्कुरेट डेटा प्र बच्चा है तो उसको सभी आइटी के फॉर्म भरने के जरूद नहीं है वो कुछ आइटी में कुछ सिलेक्टेड ब्रांच इसका अगर फॉर्म भरेगा तो इसको इतनी अच्छी सीट और इतनी अच्छी डिजर्विंग सीट मिल जाएगी जो उसके लिए बेस्ट अच्छी से लेकिन आप उसको हर एक स्टेप में गाइड कर पाएंगे अगर मान लेजिए उसको कुछ एक स्पेसिफिक चीज सिखनी है तो अगर वो मेरा अगर रीच अच्छा हुआ तो मैं उसको वहां हेल्प कर पाऊंगा तो यह जो अपनी इंटर कनेक्टिविटी है सा ठीक है सर तो यह discussion को अपनी इतना short ही रखते हैं और अगर आपको हमारे platform से कुछ भी help मिलता हो तो please like करें हमारे चैनल को subscribe कीजिए और comment कीजिए ताकि reach हमारी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ सके और आपके दोस्तों को help मिलत सके थैंक यू